हेलो एवरीवन वेकम बैक ओन मैं चैनल तो आज हम पढ़ने वाले हैं एजुकेशनल फिलोसोफी ओफ गिजु भाई इनका डेट आप देख सकते हैं का 1885 को इनका मतलब डेट आफ बोर्थ है और 1939 को यह एक्सपायर हो एते अब इंट्रोडक्शन में अगर हम जाने तो गिज गिजु भाई गिरजी शंकर भगमान जी बड़े का ठीक है यह इनका नाम था बड़ इनको पॉप्लरली इनका नाम जो फेमस हुआ किस नाम से हुआ गिजु भाई से फेमस हुआ इनका जो जनम है नवंबर 15 1885 को गुजरात में हुआ था तो बिसिकली टीचर थे बड़ टीचिंग प्रोफेशन के पहले यानि जो पना टीचिंग प्रोफेशन शुरू करने से पहले यह प्लीडर भी थे यानि वकील भी रह चुके थे ठीक है और उसके बाद उन्होंने ही बिकेम हैड मास्टर वो विनाय मंदिर के या जो हाई स् बाद में नियुक्त हुए तो टीचिंग के दौरान क्या हुआ कि उन्होंने स्टूडेंट्स और टीचर को पूरी अच्छे तरीके से उन्होंने ऑबजर्व किया इसके बाद वो जो एजुकेशन से एजुकेशन जिस तरीके से मच्चों को दिया जाता था उससे वो संतू इसके बाद उन्होंने क्या किया रिजाइन कर दिया हाई स्कूल से और उन्होंने अपना खुद का स्कूल बाल मंदिर जो है उसका निर्मान किया जिसमें की जो तीन साल के बच्चे हैं उनको एजुकेशन दी जाती थी यूँकि उस समय क्या होता था यह यानी 1885 का जो बाल मंदिर वस इस्टैबलिस्ट बाई गीजु भाई इन 1920 को इसका इस्टैबलिशमेंट हुआ किसके द्वारा गीजु भाई के द्वारा यहाँ पे आप उनकी कुछ फेमस बुक्स देख सकते हैं प्राथमिक शाला में शिक्षा, मातपिता के प्रश्न, दीवासवपन, बुधिया के 23 बच्चे, मिंडग की शादी, कानी, गौरया, ठीक है, यह सभी उनकी फेमस बुक्स थे, ठीक है, उसके बाद अगर हम उनके एजुकेशनल फिलोसोफी की बाते करें, तो यहाँ पे देख सकते हैं, हैवन इन हैपिनेस, तो उनका क्या मना था कि जो हैपिनेस है, जो खुशियां है, वो एक बच्चे की खुशी में शामिल होनी चाहिए, बच्चे के खुशी में, बच्चे के प्लेजर में, हैवन है, यानि स्वर्ग, यानि हैवन मिलता है, यानि होता है, ठीक है, आगे देखते हैं, हैवन इन हेल्थ, तो उनका क्या मना है, कि बच् टीचर उनको पढ़ा रही है तो टीचर का पूरा ध्यान किस पर होना चाहिए बच्चे के हेल्थ पे बच्चे के थौट्स पे ठीक है सभी पर होना चाहिए heaven in song अब उनका क्या मानना था कि heaven is in songs and hummings of the child तो heaven किसमें songs में और एक बच्चे की खुशी होंगे ठीक है heaven in playful innocence और heaven क्या है जो बच्चे जो innocently खेलते हैं उसमें भी क्या है heaven मिलता है ठीक है environment कैसा था बाल मंदिर जो school है वहाँ पे तो concern for child's individuality यहाँ पर देख सकते हैं यानि की बिसिकली जो teaching था यह सेंटर था और चायल सेंटर था एजुकेशन का चायल सेंटर था हर एक बच्चे पर इंडिविजुल तरीके से ध्यान दिया जाता था क्योंकि एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग है यहाँ पर इंडिविजुल जो डिफरेंस उसके सिध पर एजुकेशन कारे करता था हर एक बच्चे का क्या है टीचर हर एक बच्चे के ओपर ध्यान देती थी ठीक है और वर्ट इस बाल मंदिर इस अखनोलेजमेंट फ चायल इंडिविजुल एटी यानि हर एक जो बच्चा है वह दुसरे बच्चे से अलग होता है हर एक बच बच्चा है इसको रिस्पेक्ट मिलना चाहिए ठीक है क्योंकि हर बच्चा एक जैसा नहीं होता हर एक बच्चा ही दूसरे से अलग है लोकली मेड एकोनोमिकल लर्निंग मटेरियल सो जो गिजु भाई थे वो मॉन्टे सरी के जो टोल्स और मैथड को इंप्लिमेंट करते थे अपने एजुकेशन में बट बाद में उन्होंने क्या सोचा कि उन्होंने लेटर ही मॉवड इंटो थिंकिंग ओव वेज दाट वर मॉर नेक्सपेंसिव और लोकल लर्निंग मटेरियल यानि जो असानी के साथ मिल जाए ऐसे इनेक्सपेंसिव जो जादे कॉस्टली ना हो ऐसे मैथड को ऐसे वेज को उन्होंने इंप्लेमेंट करने की बात कहीं क्योंकि जो मॉन्टेसरी मैथड है वह थोड़ा सा कॉस्टली हो सकता था इसलिए उन्होंने क्या कहते है कि जो लोकल मार्केट में एजीली अवेलेबल हो ऐसे ही माटेरियल को उन्होंने इंटलूड करने की बात की ठीक है शेरिंग एक्टिविटी विद चिल्रन तो गिजी भाई क्या कहते हैं टीचर कैसा होना ची टीचर ऐसा हो जो कि बच्चों के साथ खुद जो है खेल सके जानवरों की प्लांट्स की प्लांट्स की बच्चों की बच्चों को स्टोरी सुना सके केवल कीजा और कुईन्स की नहीं बच्चों की इस तरीके से कहानी सुना सके नौस का मन थको छों स्कूल कहें जो एक स्कूल पलेस है और स्कूल में किसी प्लकार गरासन उनी व और चाहिए method of teaching तो यहाँ पर देख सकते हैं play way method, storytelling method, field trip method, recitation method, dramatic method curriculum में इननों कौन साइड किया था? poetry, grammar, geography, history, mathematics, drawing, dictation, games उनोंने include किया था छोटे बच्चों के लिए ठीक है? बाल मंदिर तो बिसिकले छोटे बच्चों के लिए था teacher देख सकते हैं तो उनका क्या माना था कि teacher एक केवल एक guide के तोर पर और एक advice के तोर पर ही होना चाहिए आगे देख लेकर, आगे है child तो बिसिकली यह जो education है इनका गेजु भाई का यह बिसिकली child centered ही education है उनका क्या मानना है? वो क्या मानते है कि जो child है वो क्या होता है? God की तरह होता है, ठीक है? यहाँ पर देखिए he writes बाल दे वो भाव यह नहीं क्या लिए था? कि बाल यानि जो बालक है जो बच्चे है वो क्या है? देवता के समाने और जब सबसे बड़ा crime कौन सा है इस world में बच्चे को abuse करना गालिय देना या बच्चे को punishment करना उनको beat करना तो यह था हमारा आज का वीडियो आज हमें क्या पढ़ा है गेजुबाय की educational philosophy I hope you like this video If you like this video, please do not forget to like, share and subscribe my channel We will meet in the next video Till then, bye and take care